भयादस्य अग्निस्तपति भयात् तपति सूर्यः भयादिन्द्रश्च वायुश्च मृत्युर्धावति पंचमः। नमस्कार मित्रों। मित्रों ये जो मंत्र है ये कठोपनिषद के दूसरे अध्याय की दूसरी वल्ली का तीसरा मंत्र है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो मंत्र है वो कहता है भयादस्य अग्निस्तपति, अर्थात भय से इसके अग्नि तपता है। भयात तपति सूर्यः, अर्थात भय से तपता है सूर्य। भयाद इंद्रश्च वायुश्च, अर्थात भय से इंद्र और वायु और मृत्युर्धावती पंचमः, अर्थात मृत्यु भागता है पांचवा। तो यहाँ पर अब यम Nachiketa से कहते हैं कि वह जो है, जो परम तत्व है, उसके भय से अग्नि तपता है, उसके भय से सूर्य तपता है, उसके भय से ही इंद्र और वायु और मृत्यु भागता है, उसके भय से पांचवा। तो यहाँ पर यहाँ पर हमको यही बताया जा रहा है कि जो परम देव है, वो जो देव है वो ये जो बाकी देवता हैं उनसे भी परे है। और यहाँ पर जो बात हमको वास्तव में समझनी है वो ये है कि देखिए, जब हम अपने इष्ट देव को समक्ष रखते हैं अपने और हम उसकी पूजा करते हैं, तो निश्चित ही हमको वो करना है, क्योंकि साधना में जो है वह ही हमारा वह ही हमारा इष्ट है। किंतु हमारे मन में एक ये भावना होनी चाहिए कि मेरे इष्ट से भी परे है वास्तव में ईश्वर। अर्थात मैं जो अपनी अपने लिए जो इष्ट मैं अपने लिए बना रहा हूँ वो पूर्ण ईश्वर नहीं है, अर्थात वो ईश्वर का संपूर्ण स्वरूप वो नहीं है जो कि मैं अपने इष्ट को दे रहा हूँ। तो ये बात हमको समझनी चाहिए कि जो परमेश्वर है, या जो जैसे भगवान शिव के लिए कहा जाता है महादेव, या भगवान विष्णु के लिए या भगवान कृष्ण के लिए कहा जाता है वासुदेव, तो ये क्या है? ये वास्तव में है सर्वोच्च देव। सर्वोच्च देव बोला है वहाँ पे। तो जो सर्वोच्च देव हमने बोला है वह ऐसा नहीं है कि वह हमारी मन की कल्पना से या हमारे मन से जो चित्र हम बनाते हैं या जो हम स्वरूप का दर्शन करते हैं अपने इष्ट का, वह ही उसका पूर्ण स्वरूप है। ऐसा हमें भाव नहीं रखना चाहिए। हमको भाव ये रखना चाहिए कि ये जो स्वरूप है ये मेरे लिए है, ये जो ईश्वर का जिसे कहते हैं कि साकार रूप, ये जो ईश्वर का साकार रूप है ये मेरे लिए है, परंतु जो ईश्वर का वास्तविक रूप है वह इस साकार रूप से भी अलग है, इससे भी परम है, इसके भी परे है, और वो ऐसा है जो कि कभी किसी रूप में सीमित किया ही नहीं जा सकता।
तो उस प्रकार से जब हम समझते हैं तो उस रूप से हम यहाँ पे इस बात को समझ सकते हैं कि उसके भय से अग्नि तपता है। यदि आप उपनिषदों को देखें तो वहाँ पर कई बार अग्नि को जो है ब्रह्म का रूप बोला गया, कभी सूर्य को जो है अग्नि का रूप ब्रह्म का रूप बोला गया है, कभी इंद्र, वायु, मृत्यु इनको ब्रह्म का रूप बोला गया है। किंतु जो ये ब्रह्म का रूप है, ये केवल एक साकार रूप हम इसको दे सकते हैं। वास्तव में जो उसका रूप है वह तो परम है। तो स्वयं को केवल एक देव तक सीमित कर लेना ठीक नहीं है। तो यह ही बात जो है आपको हमारे जो श्रेष्ठ देव हैं उनसे भी समझना चाहिए कि भगवान शिव तक ही स्वयं को सीमित कर लेना भी ठीक नहीं है, भगवान विष्णु तक ही स्वयं को सीमित कर लेना ठीक नहीं है, देवी तक ही स्वयं को सीमित कर लेना ठीक नहीं है, जीसस तक ही स्वयं को सीमित कर लेना ठीक ही नहीं है, अल्लाह तक सीमित कर लेना ठीक नहीं है, किसी भी देव तक स्वयं को सीमित कर लेना ठीक नहीं है। आप इष्ट के रूप में, साकार रूप में उपासना करना चाहते हैं तो भक्ति करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप कीजिए, उसमें कोई समस्या नहीं है। परंतु एक आप में ये बात सदा घर में रहनी चाहिए कि ईश्वर का जो वास्तविक स्वरूप और जो मेरे इष्ट देव का स्वरूप है उसमें भेद है। मैं अपने इष्ट के रूप में पूजा कर रहा हूँ, संपूर्णता से उसकी पूजा कर रहा हूँ, किंतु तब भी जो है मुझे ये बात ध्यान रखनी चाहिए कि ईश्वर जो है, परम ईश्वर जो वास्तविक सत्य है वो इसके भी परे है। ये रूप जो है इस तक भी मैं सीमित नहीं कर सकता। तो वो बात हमको समझनी है। और दूसरी बात हम यहाँ पे जो समझते हैं वो यह ही है कि यहाँ पे जो भी क्रियाएं चल रही हैं वह उसी के द्वारा चल रही हैं। अग्नि का तपन जो है वह उसी के द्वारा चल रहा है, जो सूर्य का तपन है वह उसी के द्वारा चल रहा है, जो वायु का जो चलाव है वो भी उसी के द्वारा चल रहा है, जो इंद्र है अर्थात हमारे भीतर का जो जो नायक है, जो हमारे भीतर का जो नेता है वो भी उसी के द्वारा चल रहा है वास्तव में। और जिससे मृत्यु भी भय करता है, सबको मृत्यु का भय है, किंतु मृत्यु से भी जो भय करता है और जिसको यदि कोई प्राप्त कर ले तो मृत्यु जो है फिर उसको छू नहीं सकती, वो भी वह ही है जो अमर हो जाए, क्योंकि वो हमारे भीतर ही बैठा है। जो हमारे भीतर जो विनाशी है उसके परे जो अविनाशी है वो वो है। और यदि हम उससे तादात्म्य कर लें, उसको प्राप्त कर लें, तो हम भी अविनाशी हो जाएंगे, तो मृत्यु जो है भाग जाता है उस फिर हमसे दूर। तो ये ऐसा नहीं है कि यहाँ पे अग्नि जो है वो ऐसे ही बस अकस्मात रूप से अग्नि चल रही है या अकस्मात रूप से ही सूर्य तप रहा है, उसमें कुछ पीछे कोई उसके शक्ति नहीं है जो उसको चला रही है। ऐसा नहीं है कि वायु जो है वो अकस्मात ही ऐसे ही चल जा रही है, बस यहाँ पे अराजक रूप से सब कुछ हो रहा है, ऐसा नहीं है। इन सबके पीछे एक शक्ति है जो कि नियंत्रित कर रही है और एक एक पद्धति से जो है इसको चला रही है, और वो जो है वो ही वह है जो कि हमारे भीतर भी उपस्थित है, सबके भीतर उपस्थित है। सभी यहाँ पर जितने भी जो अनित्य हैं उनमें जो नित्य है वो वही है, वह सदा वैसा का वैसा ही है। तो वो बात यहाँ पर यम जो है वो नचिकेता को बता रहे हैं। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस मंत्र को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।